नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि BMD Plus Tablet का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है BMD Plus Tablet को कैसे लेना चाहिए और BMD Plus Tablet की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि BMD Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए BMD Plus Tablet को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दांतों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड़ियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड़ियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं. हड़ियां कमजोर होने की वज़ा से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती हैं, और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं, और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकेट्स हो सकता है और अदल्स में ऑस्टियो मलेशिय में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्राक्चर हो सकता है। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है। कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार है क्योंकि विटामिन दी के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशन नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरीए शरीर से बाहर निकल जाएंगे इसलिए कैल्शियम और वि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की BMD Plus टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है BMD Plus टैबलेट का उप्योग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर हड्डियों में फ्रैक्चर होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस और औस्टियो आर्थराइटिस होने पर, शरीर के जोड़ों, हड्डियों वं मास्पेशियों में दर्ध होने पर, निूरोपैथिक दर्ध होने पर, यानि नसों का दर्ध होने पर, डाइबिटिक निूरो को स्वस्थ बनाए रखने के लिए और जो व्यक्ति मिर्गी या दौरों की दवाईयां ले रहे हैं जैसे फेनोबार्बितल फेनितोईन उन व्यक्तियों को भी डॉक्तर बीमदी प्लस टैबलेट को लेने की सला दे सकता है अब हम दिसकस करेंगे कि किन व्यक्तियों में कैल् जोखिम अधिक होता है और किन व्यक्तियों को बीमदी प्लस टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है जो व्यक्ति शुद्र शाकाहारी डाइट लेते हैं और दूद दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है इसलिए ऐसे व्यक्तियों को बीमदी प्लस टैबलेट को लेने की जरूरत पड़ सकती है महिलाओं में मेनोपॉस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है और ऑस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए क कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और ऑस्टियो पोरोसिस से बचने के लिए डॉक्तर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी बीमदी प्लस टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती हैं क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है अगर आपने स्टेरोइड दवाईयां जैसे प्रड्मिसोनौन, मिथाई प्रаничोन, डिफलाजाकोरत और बीता मिथासोन आ osteoporosis हो सकता है। इसलिए osteoporosis होने के रिस्क को कम करने के लिए भी vein doctor BMB Plus tablet को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा kidney failure होने पर भी शरीर में calcium की कमी बहुत जल्दी होती है। जिन व्यक्तियों को lactose intolerance की समस्या है। उन व्यक्तियों में भी calcium की कमी हो सकती है। Lactose intolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है, जिसकी वज़से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है. अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्थ, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती है, तो ये लक्षन Lactose intolerance के हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि BMD Plus टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है, BMD Plus टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है, BMD Plus टैबलेट को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं. आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर BMD Plus टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं. BMD Plus टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको BMD Plus टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. BMD Plus टैबलेट को कितने समय तक लेना चाहिए? यहां उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग अलग हो सकता है. इसलिए BMD Plus टैबलेट को कैल्शियम का सबसे अच्छा सरोत दूद को माना जाता है. और दूद से बने उत्पाद जैसे की पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है. इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राकृतिक खाद्य पदार्थों से पूरा करना तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रति दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बांट कर सुबह शाम पी लेता है तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है इसके अलावा मूग डाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो BMB प्लस टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में BMB प्लस टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन अगर आप BMB प्लस टैबलेट को रेक्मेंडेट डोज से ज्यादा डोज में लेते हैं तो इसकी वज़ह से बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा हो सकता है जिसको हाईपरकैलसीमिया भी कहते हैं शरीर में कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है कुछ रिसर्च में यह पाया गया है कि बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है किडनी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना BMD Plus टैबलेट को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए। अब हम दिसकस करेंगे कि BMD Plus टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। थाइरोड की टैबलेट और BMD Plus टैबलेट को एक साथ लेने से थाइरोड की टैबलेट का अवशोशन कम हो सकता है। जिसकी वजह से थाइरोड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है अगर आप थाइरोइड की टैबलेट को लेते हैं तो आपको थाइरोइड की टैबलेट और बीमदी प्लास टैबलेट में आज से लेकर 10 घंटे का गैप रखना चाहिए किड्नी की कोई समस्या होने पर और किड्नी में पत्री होने पर बीमदी प्लास टैबलेट क डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। आपको BMD Plus टैबलेट को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए। क्योंकि कैल्शियम के साथ आईरन के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में आईरन के अवशोशन को रोक सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका BMD Plus टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.